दूसरा सैमुविल पंधर्मांबाब इसके बाद ऐसा हुआ कि अभी सलूम ने अपने लिए एक रत और घोडे और पचास आदमी तयार किये, जो उसके आगे आगे दोडें, और अभी सलूम सवेरे उठकर फाटक के रास्ता के बराबर खड़ा हो जाता, और जब कोई ऐसा आदमी आता जिसका मुकदमा फैसला के लिए बादशा के पास जाने को होता, तो अभी सलूम उसे बुलाकर पूछता था, कि तू किस शहर का है, और वो कहता कि तेरा खादिम इसराईल के फलाने कबीला का है, फिर अबी सलूम उससे कहता, देख तेरी बाते तो ठीक और सच्ची हैं लेकिन कोई बादशा की तरफ से मुकरर नहीं है जो तेरी सुने और अभी सलूम ये भी कहा करता था कि काश मैं मुल्क का काजी बनाया गया होता तो हर शक्स जिसका कोई मुकदमा या दावा होता मेरे पास आता और मैं उसका इनसाफ करता और जब कोई अभी सलूम के नजदीक आता था तो उसे सिजदा करे तो वो हात भड़ा कर उसे पकड़ लेता और उसको बोसा देता था और अभी सलूम सब इस्राइलियों से जो बादशा के पास फैसला के लिए आते थे इसी तरह पेश आता था यूँ अभी सलूम ने इस्राइल के लोगों के दिल मो लिये और चालीस बरस के बाद यूँ हुआ कि अभी सलूम ने बादशा से कहा मुझे जरा जाने दे कि मैं अपनी मन्नत जो मैंने खुदावन के लिए मानी है हिबरोन में पूरी करूँ क्योंके जब मैं अराम के जसूर में था तो तेरे खादिम ने ये मन्नत मानी थी कि अगर खुदावन्द मुझे फिर यरुशले में सच मुझ पहुँचा दे तो मैं खुदावन्द की अबादत करूँगा बादशा ने उस से कहा कि सलामत जा सो वो उठा और हिबरोन को गया और अभी सलूम ने बनी इसराईल के सब कबीलों में जासूस भेज कर मुनादी करा दी के जैसे ही तुम नरसिंगे की आवाज सुनो तो बोल उठना के अभी सलूम हिबरोन में बादशा हो गया है और अभी सलूम के साथ यरुशलम से दो सो आदमी जिन को दावत दी गई थी गए थे वो सादा दिली से गए थे और उनको किसी बात की खबर नहीं थी और अभी सलूम ने कुर्बानिया गुजरानते वक्त जलोनी अखी तफल को जो दावत का मुशीर था उसके शहर जल्वा से बुलवाया ये बड़ी भारी साज़श थी और अभी सलूम के पास लोग बराबर भड़ते ही जाते थे और एक कासिद ने आकर दावद को खबर दी कि बनी इसराइल के दिल अभी सलूम की तरफ है और दावद ने अपने सब मुलाजिमों से जो यरुशलम में उसके साथ थे कहा उठो भाग चलें नहीं तो हम में से एक भी अभी सलूम से नहीं बचेगा चलने की जल्दी करो ना हो के वो हम को जट आ ले और हम पर आफ़त आए और शहर को तैदेख करे बादशा के खादमों ने बादशा से कहा देख तेरे खादम जो कुछ हमारा मालक बादशा चाहे उसे करने को तैयार हैं तब बाद्शा निकला और उसका सारा घराना उसके पीछे चला, और बाद्शा ने दस ओरतें जो हर में थी, घर की निगेवानी के लिए पीछे छोड़ दी, और बाद्शा निकला और सब लोग उसके पीछे चले, और वो बैटे मिरहाक में ठहर गए और उसके सब खादिम उसके बराबर से होते हुए आगे गए और सब किरेती और सब फलेती और सब जाती यनि वो छे सो आदमी जो जात से उसके साथ आए थे बादशा के सामने आगे चले तब बादशा ने जाती अती से कहा तू हमारे साथ क्यों चलता है तू लोट जा और बादशा के साथ रहे क्योंके तू परदेशी और जिलावतन भी है सो अपनी जगह को लोट जा तू कल ही तो आया है सो क्या आज मैं तुझे अपने साथ इधर उधर फिराऊं जिस हाल के मुझे जिधर जा सकता हूं जाना है सो तू लोट जा और अपने भाईउन को साथ लेता जा रहमत और सचाई तेरे साथ हों तब अती ने बादशा को जवाब दिया खुदावन की हयात की और मिरे मुलक बादशा की जान की गस्म जहां कहीं मेरा मालक बादशा, खा मरते, खा जीते होगा, वहीं जरूर तेरा खादिम भी होगा सो दाउद ने अती से कहा, चल पार जा और जाती अती, और उसके सब लोग, और सब नन्ने बच्चे, जो उसके साथ थे, पार गए, और सारा मुलक बुलंद आवास से रोया, और सब लोग पार हो गए, और बादशाह खुद नहर का द्रोन के पार हुआ, और सब लोगों ने पार होकर दश्ट की राह ली और सदूक भी और उसके साथ सब लावी खुदा के एहद का संदूक लिये हुए आए और उन्होंने खुदा के संदूक को रख दिया और अबियातर उपर चड़ गया और जब तक सब लोग शहर से निकल ना आए वहीं रहा तब बाद्शा ने सदूक से कहा कि खुदा का संदूक शहर को वापस ले जा पस अगर खुदावन के करम की नजर मुझ पर होगी तो वो मुझे फिर ले आएगा और उसे और अपने मसकन को मुझे फिर दिखाएगा पर अगर वो यूँ फरमाए कि मैं तुझ से खुश नहीं तो देख मैं हाजर हूँ जो कुछ उसको भला मालूम हो मेरे साथ करे और बादशाने सदूक काहिन से ये भी कहा क्या तू गैब बीन नहीं शहर को सलामत लोट जा और तुम्हारे साथ तुम्हारे दोनों बेटे हूँ अखी मियास जो तिरा बेटा है और यूनतन जो अबियातर का बेटा है और देख मैं उस दश्ट के घाटों के पास ठहरा रहूँगा जब तक तुम्हारे पास से मुझे हकीकते हाल की खबर ना मिले सो सदूक और अबियातर खुदा का संदूक यरुश्लिम को वापस ले गए और वहीं रहे और दाउद कोहे जैतून की चड़ाई पर चड़ने लगा और रोता जा रहा था उसका सिर धका था और वो नंगे पाउंच चल रहा था और वो सब लोग जो उसके साथ थे उन में से हार एक ने अपना सिर धांक रखा था वो उपर चड़ते और रोते जाते थे और किसी ने दाउद को बताया कि अखी तफल भी मुफस्दों में शामिल और अभी सिलूम के साथ है तब दाउद ने कहा आए खुदावंद मैं तुझसे मिन्नत करता हूँ के अकी तफल की सला को बेवकूफी से बदल दे जब दाउद चोटी पर पहुँचा जहां खुदा को सिजदा किया करते थे तवारे की होसी अपनी कबा फाड़े और सिर पर खाक डाले उसके इस्तक्बाल को आया और दाउद ने उससे कहा अगर तु मेरे साथ जाए तो मुझ पर बार होगा पर अगर तु शहर को लौट जाए और अभी सलूम से कहे कि ए बादशा मैं तेरा खादिम हूँगा जैसे गुजरे जमाना में तेरे बाप का खादिम रहा वैसे ही अब तेरा खादिम हूँ तो तु मेरी खातिर अखी तफल की मश्वरत को बातिल कर देगा और क्या वहां तेरे साथ सदूक और अभियातर काहन ना होंगे सो जो कुछ तु बादशा के घर में सुने उसे सदूक और अभियातर काहनों को बता देना देख वहां उनके साथ उनके दोनों बेटे हैं यनि सदूक का बेटा अखी मियास और अभियातर का बेटा युनितन, सो जो कुछ तुम सुनो उसे उनकी मारिफत मुझे कहला भेजना, सो दाउद का दोस्त हूसी शहर में आया और अभी सलूम भी यरुशलिम में पहुच गया.